स्वागत आप सबका न्यूजिलेंड टूर आफ इंग्लेंड के अंदर यह तीसरा T20 यह आई है जो खेला जाएगा एजबेस्टन बर्मिंगम के उपपर मैट्स टाइमिंग है शाम के साथ बजए तो सबसे बहुत पिछले मैच के समरी की बात तरते हैं वो उनसाइड़ गेम था इंग्लेंड 95 रेंस से जीत दर्च करती है तो जीति इंग्लेंड की टीम पहले बल्लेबाजी का फैसला करती है और हैंपर दो प्लैर्ट चलते हैं जाउनियो पैरिश्टो और हरी ब्रूक दोने ने 90% टरंस करें जाउनियो पैरिश्टो ने 96 की पारी गरी और यहां पैरी ब्रूक ने 67 किया था और टीम को पहुचाया 198 रन के स्कूर के उपपर और 4 विकेट इस टीम ने गवाया था विल जैक्स का उमनिस था जाउस बटलन ने 13 नाबाद बनाये थे गिंदबा जी की बात तरता है इस शोड़ी के दो विकेट थे मिचल सैटन का एक विकेट था टीम साओधी का भी यहां पर एक विकेट था विशाल सूर चेसकर ने आती निजलेन की टीम 103 रन पर सिमट जाती है टीम शेपड ने 39 किया ग्लेन क्लिफ्स ने 20 किया चैप्मेन ने 15 किया और टीम साओधी स्रिम के फोर्थ हाइस रन गेट रहे थे और यहां पर जो डेब्यू था कमाल का डेब्यू रहा इंग्रेंट के तरफ से सबसे बेस्ट गॉलिंग फिगर्स डेब्य के दिन गैस रेटिंसन के नाम रहे चार विकेट 20 रन देखे आदलाल अशित का दो विकेट था विल जेक्स का एक विकेट लियम लिंग्स्टन का एक विकेट था तो लेट्स इस क्लेश के अंदर क्या होता है अभी भी इस सिरीज के अंदर चार मैच की T20 सिरीज है इसमें जीवित है New Zealand की टीम आप खुद देखो दो मैचेस हो है दोनों के अंदर यहाँ पर अभी तक England जीती है 2-0 सो आगे चल रही है बट यहाँ पर अगर यह तेसरा मैच जी जाती नुजलन की टीम तो सिरीज 2-1 की हो जाएगी और फिर चौते T20 के अंदर बहुत मजा जाएगा तो लेट सी इस क्लैश के अंदर क्या होता है फिर अपन देखेंगे यहाँ पर 8 सितंबर से उडिया इस सिरीज फिर 10 सितंबर को दूसरा मैच है तीसरा मैच 13 सितंबर को है और अंतीम और चौता ओडिया एका लॉड्स के उपर एतियासिक स्टेडियम है 15 सितंबर को लाफ मैच इस सिरीज का खिला जाएगा तो लेट सी क्या होगाइस मैच के अंदर अब देखें इस व्यूडिय के अंदर बहुत इंपोर्टेंट है पिछ रिपोर्ट एज वेस्टन बर्मीकम का मैदान है बड़े खूब से ग्राउंड है इस वैंडिय के उपर लास्ट टीवन्टी के मैचस खेले के यह थे वाइटेलिटी टीवन्टी ब्लास्ट के फाइनल्स दे के दिन पंदरह जुलाए के हम पर तीन मैचस हुए थे मैं आपको फ्लेश बेक में लेके जाओंगा दो यहाँ पर सेमी फाइनल मैच वाद एक फाइनल मैच हुआ था क्योंकि टीवन्टी ब्लास्ट हो जो फाइनल्स दे होता है एकी दिन होता है तो आप देखो लास्ट मैच यहाँ पर एसेक्स वर्ट से सॉमर्सेट का था जिसके अंदर सॉमर्सेट जीतती है और ट्रोफी उठाती है वाइटलिटी ट्वन्टी ब्लास्ट दो जारते है इसका अब देखें आपर स्कुरिंग बैडन क्या वाइटा सॉमर्सेट फ़ले बैटिंग करने आई 145 बनाती है दस विकेट गवा के इसक्स यहाँ पर चेस करने आती है और 131 पर सिमर्ट जाती है वो तो डैनल सेम्स बहुत अचिनिंग्स खिल गए थे मैच को जिदा भी सकते दे बट लास्ट में आउट हो गया है इससे पहले 142 बना साथ विकेट गवा के जो टीम चेस करने आती है 118 रन पर सिमर्ट जाती है 170 बना जो टीम चेस करने आती है वो DLS मतल के तो जीच जाती है 11.3 ओवर्स के अंदर ही 161 बना टार्गेट चेस हो गया 141 बना टार्गेट चेस नहीं हुआ 228 बना टार्गेट चेस नहीं हुआ तो पिछले 23 मैचेस के अंदर इस वन्यू के पर 14 मैचेस बैटिंग फर्स करते हो जीते गया है और आप यह सकते हो 9 matches यहाँ पर chase करते हो जीते गया है England इस वन्योगी पर 4 match लिए 3 match जीती है और यहाँ पर 1 match हारी है New Zealand की बात रहें पहली बार इस वन्योगी पर New Zealand की team खेलने वाली है England की उन ग्राउंड है पहली पारी के अंदर इस वन्योगी पर साड़े नौ के असपास रन गदी होती है रन्स पर ओवर सेकंड इनिंग्स में आपर RBO 8.6 का होता है अब देगें जो last match था A6 वर्टस तॉमाट सेट का उस गेम में 14 wicket पेसर्स ने निकाला था और चार wicket यहां पर spinners ने निकाला था और राल wicket को समझते है तो इस प्राणी के पर spinners भी important रोटे है याद रखना लास 17 matches के अंदर पेसर्स ने यहां पर 144 wicket निकाला spinners ने 95 wickets निकाला बाइस spinners की भी एमत यहां पर बहुत ज़्यादा होती है अगर आपने ध्यांद से इस साल T20 Blast के matches देखे हों इसमानी के अपर Dan Mousley बॉलिंग करते थे वर्विक शायर की तरफ से Glenn Maxwell मोहि नली है सब wicket यहां पर निकालते थे तो देखो आप पहली पारी के अंदर पेसर्स ने succession wickets निकाला है दूसरी पारी के अंदर 77 है तो यहां पर ऐसा नहीं है कि पहली पारी के अंदरी बॉलर्स इंपोर्टेंट है फास्ट सेकेंड निक्स में भी बहुत अच्छा डालते है राइट आम पेसिस का आप देखो 116 wickets है और लेफ्ट आम पेसिस का यहां पर 2800 wickets है स्मिनेट्स की बात कर रहे है 95 wickets कैसे हैं आपको मैं बताता हूँ 95 wickets में पहली पारी कंदर 49 दूसरी पारी कंदर 46 है ओफ्ट मेंट्स का 31 लेफ्ट मेंट्स का 26 लेफ्ट आम चमन का 12 लेफ्ट आम और्फ्ट मेंट्स मेंट्स का 26 अब आपको मैं लेके चलता हूँ पिचस की फूटो की तरफ हाल लेकंदर यहां पर 10-100 के मैचेस हुए थे तब यह पिचस की फूटो आप देख सकते हो नॉर्मल यहां पर पिच का इस्तेमाल किया गया था हाइबिड पिच के पर ज्यादा मैचेस नहीं हुए थे आप अज बेस्टन के पर तो आप देखे हैं असी पिच यहां पर दिखी थी और यूस्ट पिच यहां पर दिखती है तो बहुत ही बड़ीया सर्फेस रहता है रंस बनते हैं स्मिनर्स गेम में आता है और यह आप देख सकते हैं बाउंड़ीया स्क्राइब दिखता है और वेदर फोकास में आपको वही कमगा यह मैच वहां पर साधे चार गंटे माइनस करो दाही बज़े के आसपास स्टार्ट होगा ठीक है दाही बज़े 42 परसंट चांसस अफरेन है फिर 23 फिर 21 शोला परसंट 14 जैसे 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 दिन धलता जाएगा उसे बारिश की चांसस कम होते जाएगे तो दुआ करते हैं और स्टार्टी में अलगा सा डिली हो सकता है अगर जादा से जादा कुछ होआ तो न्यूस वही स्रीम में जो मैंने आपको पहले गई थी दून टीम्स नापस में 25 पैंस खेले हैं इंग्लेंड सुरा जीती है नुजलेंड आट जीती है एक मैंस सिस्टीम का नोट जल गिया है चलते हैं ग्यारा के दरोग विल जैक्स उपन करेगा अलोंग विट जॉनी बैडिस टो डिविड मलान आएंगे फिर है रिब्रोग, जॉस बटलर, मोहिनली, लिविंग्स्टन, साम करन, बैड लिमकर, सादल, राशिद, लिपूर हूम ग्राउंड है ये लिविंग्स्टन का किस वज़े से लिविंग्स्टन खेलता है बर्मिंगम, फेनेक्स कंदर दा हंड्रेड के अंदर और ये मोहिनली का हम ग्राउंड है, डिजैनर ने आइटिंग गलत लोगों लगा दिया, जॉस बटलर का हम ग्राउंड नहीं है, मोहिनली का हम ग्राउंड है, इस साल मोहिनली वर्विक शेर्के टीम में आचुका है और दा हंड्रेड के अंदर भी इस्टीम के लिए खेलत है, तो मोहिनली का प्योर हम ग्राउंड है, लेमिश्टेन का तो आप कह सकते हो, दा हंडर के वज़े से हम ग्राउंड वाई है, और तो और अब देखो, डेवन को अमने की बात तरता है, उपन करेगा, फिन एलन के साथ, टिम शेफ़र्ड है, ग्लेन फिलिप से मार्क राउंड है, बर्मिंगम के लिए खेलता है, मैठ हंडर को खिलाना चीए, पता नहीं टीम क्यों नहीं खिलारी मैठ हंडरी को, जोनी बैरिस्टो की बात तरता है, 12 मैचे से अट्टूर के अंदर खेला है, 27 के उसा दा बैरिस्टो बैस्टो फोम में आ चुका है, 245 बड़े स्कोर से नहीं खेले हैं, बट बाट पांच निंग्स में घरिये हैं, फिराग नहीं विल जैक्स, दो मैचे सकंदर 41 रंस, बैट इंग वर इस, दो नहीं तीन विगेड है, बैट इंग उस एक मैच में जएक मैच में बाउन की एवरेज है, 418 रंस है, 149 का स्ट्रा पर चैस के पर चैस के पर चैस के पर 38 नाबाद 19 43 है अच्छे साउंड बेटर है एक्सपेक्टेशन बहुत रहेगी फिर्टेस बाइस इस गेम के अंदर हैरी बूप तीन मैचस में 117 रंस है हमिशे आता बाइस से मैच के अंदर महौल बना के जाता है बैटिंग फर्स साथ चेस के पर 43 नाबाद बैटिंग फर्स 67 लास्ट गेम में किया था बैटिंग फर्स साथ मैच खिल चुका है 84 रंस है बैटिंग फर्स 20 23 28 नाबाद 2 तीन चेस के पर 8 है पिछले इसकी तीन इलिंग्स देखा आप वाइड बाल की 67 43 नाबाद 105 नाबाद अलगी फर्म में चल रहा है बंदा मोहिन अली 6 मैचेस के अंदर 98 रंस है विद बैट बहुत खराब फर्म में दो विगेट है बॉलिंग से कुछ कर सकता है करा तो करा वैने की पर 26 मैच में 26 विगेट है बल्ले से 740 रंस है लोकल लड़या का एक सथक तेन अरशत तक साथ बार 30 गया है 30 मतलब 30 से 50 के बीच में कितने बार स्कोर किया है जौस दो बॉस अगेंस्ट आप देख सकते हो निज़िलेंड अब क्या हुआ बटलर और उडियाई फॉर्मेट में खेलने लग गया है उनको यह लग रहा है उडियाई चालू हो गया बटलर उडियाई के निचे खेलता है और अभी भी T20 सेरीज में निचे खेल रहे है बैरिस्टो को नहोंने अपनी पोजिशन दी और का बैरिस्टो आओ आप खेलो क्योंकि आप इंजरी के बाद वापसी करें आपको हम टाइम देना चाहते है आपको फॉर्म में लाना चाहते है और लास्ट गेम में अपने देखा बैरिस्टो ने बखु भी क्या करके दिखाया वैंडियाई के पर पंदरा मैच में 306 रंस है जौस बटलर का 28 के अबरेज है 163 का स्ट्राइग रेट है मैं टेंडरी खेलता है तो जौस पटलर की इंपोर्टिंग जाधा होगी मैं टेंडरी खेलेगा नहीं गेम से विकेट निकालेगा इंगलेड के टॉप ओर्डर स्काउट करेगा हो तो बटलर की बैटिंग जल्दी आ सकती है लिविंग स्ट्रूं का चार मैच में 47 रंस है चार विकेट से बॉलिंग अच्छी कर रहा है वैन्यूकिपर 18 मैच में 303 रंस से इन विकेट है बल्ले से 22 के अबरिज है आपर साम करन ये थोड़े ठंडे हो गया है अभी पिछले चार पांच मैचस से फॉम में नहीं चल रहा है हैं एक भिकेट-जिरो विकेट रंस य सर्थ से फोम एंग ref lal अब्लीक अनदर अफ मेच में 80 रंस बान रहा है ये दोग्वाइर्यर में 11 विकेट है अद्यल रसिद ग्यारा में 11 विकेट हैं एड़े पर 6 मैच मेच में 8 विकेट है पिछले दो मैचस में 3-3 उडाला भाही ने 4 ओर नहीं डाले इनके साथ भी थुटी सी मस्ती करी जा रही है बैरिटन कर्स दो मैच में 4 विकेट बॉलिंग 1 एक मैच में 3 बॉलिंग 2 एक मैच में 3 विकेट निकाल चुका है बट दो इनिंग्स में बॉलिंग करी है, दोनो बार बॉल सेकंड गिया है, तीन विकेट और दो विकेट रहा है Gus Ettingson, चार विकेट अपने डेब्ब्यू के गेम में निकाला है स्टीम के अगेंस्ट वन्यकेट पर एक मैच में एक विकेट है, बॉलिंग फर्स करते हुए, जब सरी का मैच नहाँ पर तब खिला गास ने सरी इन की डूमसिक टीम है लिगूर का एक मैच में तीन विकेट है, वन्यकेट पर तेरा में बारा विकेट है क्रिस जोटन को 9 मैच में 9 विकेट है, एट्टोड में वैंडी के पर 7 मैच में 12 विक्ते हैं, बैंट डेकेट के स्विन्री के पर 18 मैच के अंदर 420 सरेंस है, रिया नमेद नेया पर 3 विकेट निगाला एक मैच के अंदर, पिछले गेम में सैम करने डला था, पहला तीसरा पा बाब अबर था, सोचॉप, 13-14 के अंदर मैच फिनिश सा लास्टीम के अंदर, बहुत खराब केल रही है, नोजलन के टीम, और यह स्ट्रॉंग टीम ऐसा नहीं कि इनके स्टेंडबाई टीम है, कोई नए प्लैट्स को बेज दिया, यह सब इनके रेगुलर प्लैट्स है, क कॉन्वे, लास्ट गिम में बाई को कैप्टन किया था, मैने, सोचा बड़ी बाडी खेल के जाएगा, आता है, पहली वाल पर छगा मारने को देखता है, सिधा आउट होता है, पांच मैच से कंदर 54 रंस है, बैटिंग फर्स तीन, चेस को बिर 46 और 32, फॉर्म, दो, तीन, क्या उन नाबाद 54, नाबाद 16, चोईस से सिरीज कंदर इसने दो मैचस में अभी तक पांच रंस करें, इस गेम में मेरे को लग रहा बड़ी पर या सकती है, टिम सेफट का नौ मैच के अंदर 33 और 159 रंस है, लास्ट गिम में केला यही चला, तर 39 के आता है इसने, ग्लेन लाग होगा, किसरे से चैप्मन खेलता है, डर्यल में से लाउट अप फॉर्म लग रहा है, साथ मैच में 11 रंस है, इस सिरीज के अंदर 7 रंस करा है, दो मैचस के अंदर, वैन्य के पर दो मैच में 49 रंस है, बैक्टिंग में 17 चेस के ब्रेकर दीज है, सैटनर इंपर इंप अपके लिए, एडम बलेन, चार मैच में एक विकेट है, भाई को पता नहीं क्या हो गया, लास्ट गिम में बहुत अच्छा स्फेल था, चार और मैच नहीं कुछ तेही सरन दिये थे 23, और बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी, वैन्य के पर 5 मैच में 5 विकेट है, सोडी का टीम साओधी ने नहीं खेला है, सोड़ेट कर लेना, गन्यू पर टीम साओधी नहीं खेला है, हैट विकेट अंदर 16 में 16 विकेट है, फोगुसन खेला है, जिरो विकेट निगला है, हैट विकेट अंदर 6 मैच में 7 विकेट है, मैट रेक मैच में एक विकेट है, और इस व सेटनर का चौता साथवा नववा बारवा फगुसन का पांचवा ग्यारव सुलवा बीसवा शोड़ी का आठवा दसवा चौदवा थारवा अवरता लाज़ी इनके अंदर मैचप देखते हैं बैरिस्टो वर्सिस कोई खास मैचप नहीं है भाई का लुकी फगुसन इनको प चकी कि भाद तरहें अगेंस एडम लेन आच इनिंग्स में तीन बर आऊट कर चूगा है जैक की दिरीव सॉड़ी कि बाद ने इस को तीन इनिंग्स में दूबार आऊटिए ह। यह बोल 2 डेगे के ठीम डे या का एकर सांट इसेट ग्या हाएं उट ठाटा, मलान ची बाद से ऐसे expectations नहीं रखते सोडी 73 वाल 128 इनिंग्स में दुबर आउट कर चुका है Livingston वर्सेस फोकुसन 21 वाल 23 इनिंग्स में दो बार Butler वर्सेस साउधी 13 इनिंग्स में चार बार आउट कर चुका है इनकी बैटिंगी नहीं है रही सुचा Livingston, Butler, Moyni Ali ये टॉप 4-5 ही काम कर जा रहे है Butler वर्सेस सोडी 75 वाल 48 इनिंग्स में दस इनिंग्स में पांच बार आउट किया है Sam Karan की तो बैटिंगी एक भी मैच में नहीं है Moyni Ali वर्सेस टिम साउधी 6 इनिंग्स में दुबर आउट किया है सोडी 9 इनिंग्स में पांच बार आउट किया हुआ है Finn Allen वर्सेस सामि निंग्स में दूबर आउट किया है तेरा वॉल्स में पांच रंदे के बाइड आन करेश ने 19 बॉल के चान्दे के 17 इनिंग्स में में रंआउट किया है Conway वर्सिज लेविंस्टेन गैस एटिंसन ने लाज गेम में आउट किया था मिडवेकेट मिडवेकेट नहीं कहेंगे इसको स्क्वेर फाइनले की बोल दो उसको फाइनले की तरफ कैस किया था एक इनिंग्स में आउट किया है टिम शेफ़र्ड वर्सिज क्रिस जॉर्डन अधिल राशुद बहुत अच्छी बैटल है, बार इनिंग्स में पांच बार आउट किया है, 83 बाल में 98 रंदेगे, पर लास्ट गेम में विल जैक्स ने बोल्ड किया था भाई को, तीन बाल में दो रंदेग एक इनिंग्स में एक बार, और यह आप पड़ सकते हो इसली, कि इस तीम के सामने क्या मैच आप रहा है, साइन अप कर सकते हो, विजे में के पर फिरी के इंदर 500 रुपी साइन अप बोनस में था, एंटरी इस बहुत का मैस कंपर तो रेप्स, तो साइन अप कर लेना, इस गिम में भी आपको 20,000 रुपर का गिभव भी देखने को मिलेगा कॉमन कैप्टेन मलान, टिम शेफ़र्ड अलग जाना, तो साइन अप करन हो गया, हैरी ब्रुक और ले मिशन को रोटीट किया जा सकता है, वन मिलन का मिशन देखता है, कब तक पो रहा होता है, अटे मैं पहले कोशिश करूँ, आपको बैस दूँ, जिस तरह से भी 2-3 दिन गया है, अपने टीम के, बहुत खराब गया है, अल्ट्रा क्रीन सूप है, फ्रॉम देखते हैं, रिवर्स फेंटेसी, बट लेट सी, अच्छा करने के कोशिश करेंगे, जो है सच्छा ही होई कहता हूं, तो यहाँ पर मैंने कैप्टेन गया है, मिशिल सैटनर को बहुत आदेल राश्यद के से अच्छा एटिंग से मैठ हंडरी फिलार्मन ले लिए होगा है, एक्सवक्ति मैठ हंडरी इस गिम में खेले, बट होई बात है मैठ हंडरी खेलेगा, विल जैसी इंपोर्टनस कम हो जाएगी फिर, और अरहें मिलें जिस तरह से बॉलिंग कर रहा है बहुत अच्छा गेंबा जो के विकेट्स नी निकाल पारा, लास गम भी बहुत अच्छा स्वेल तो असका मनला उसको को गलती नहीं है, विकेट्स मिलेगे, डॉट बॉल बहुत अच्छी डाली तो इसमें, बटलर लेगे जा सकते हो, बट मैं कॉनवे को बैक करूंगा, बटलर वत पभीलो जब आपको मैठ अंडर खेलता वा दिखता है तो, कौन वे, तेरा पॉंट जिए बाई, एक टाइम पे, मिलाब क्या ही कहूं है, अई पेल में बंदा हर मैच में 90 पॉंट, 100 पोंट लेगे जा रहा है, वो प्लेयर, ना मलसी के अंदर चला, ना बाई आप लिगे जा सकते हो, मैं बैक करूंगा सैटनर को, और सैम करें को, जो रेगुलर्स बॉलर है, टिम साउधी इंपॉर्टेंट है, याद्दर रशे तीन से चार वो डाली रहा है, एडम लेन बॉलिंग फर्ष में ट्राइ कर सकते हो, फागुसन बॉलिंग फर्स्ट, वह जो अपने कॉंटेस्स होते हैं, वह कि लो जुरियो कमिशन वाले, जाएंद